नमस्कार दोस्तों, मैं आप आकाश वर्मा आप लोगों का स्वागत करता हूँ। आज आप लोगों को बताऊँगा कि आग के कितने प्रकार होते हैं और अग्निशामक यंत्र कौन कौन सा प्रयोग किया जाता है। आप देखेंगे कि इनको चार श्रेणियों में बांटा गया है। क्लासिफिकेशन करेंगे तो ए बी सी डी और जो मुख्य यंत्र होते हैं जैसे जल युक्त, झाग युक्त और चूर्ण युक्त, कार्बन डाइऑक्साइड, अग्निशामक यंत्र, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये आपके पाँच प्रकार के मुख्य यंत्र होते हैं और इनका क्लासिफिकेशन जो है चार प्रकार का होता है। जो क्लास ए टाइप का आग होता है उसमें जैसे आप मान लकड़ी से या कागज़ से लगा हुआ आग जो है क्लास ए टाइप में आता है और इसके लिए प्रयोग किया जाता है जल युक्त अग्निशामक यंत्र या बाल्टी से पानी जो डाला जाता है वो क्लास ए के अंतर्गत आता है। और इसका जो है इसका जो लेवल है वो एकदम बिल्कुल ब्राइट रेड रहता है और ये क्लास ए के प्रकार के आग बुझाने में काम आता है, आप देख सकते हैं। अगला है नेक्स्ट आपका क्लास बी। क्लास बी में आपका आता है डीजल, पेट्रोल, पेंट्स आदि से लगने वाले आग जो हैं ये क्लास बी में आते हैं। इसका जो है ये अग्निशामक यंत्र जो प्रयोग किया जाता है वो फोम टाइप अग्निशामक यंत्र होता है, उसको यूज किया जाता है और सी ओ टी अग्निशामक यंत्र प्रयोग किया जाता है। ये पूछता है ऐसे कि फोम टाइप अग्निशामक यंत्र किस प्रकार के आग लगने पर यूज किया जाता है, तो आप लोग याद रखिएगा क्लास बी के अंतर्गत आता है ये। और इसका जो है क्रीम कलर होता है, इसका लेवल जो है वो क्रीम कलर पे होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्लास सी। जैसे गैस जो हो गए, L P G, C N G, इन सबसे अगर कोई आग लगता है तो वो उसके लिए ड्राई पाउडर यूज किया जाता है, तो ड्राई पाउडर यूज किया जाता है और इसका जो लेवल होता है वो ब्लू कलर का होता है। तो याद रखिएगा कि जो गैस वगैरह से आग लगता है उसके लिए वो, वो मतलब क्लास सी के अंतर्गत आता है। अब आते हैं क्लास डी। क्लास डी जो है ये, ये ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है। ये धातुओं और इलेक्ट्रिकल उपकरणों पे लगने वाला जो आग है वो क्लास डी में आता है। इसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड और C T C carbon tetrachloride जो है इसके लिए प्रयोग किया जाता है। इसका जो कलर होगा ये यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है, लेवल का जो कलर होगा वो ब्लैक कलर में होगा। इसका जो है बी और सी डी के आग दोनों मतलब जो आग प्रकार हैं आग के, वो उसमें बुझाने के काम आता है। ये बी और डी के दोनों के काम में आता है। अब सी टी सी क्या होता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये इसका फुल फॉर्म याद कर लीजिए, आप लोगों को इस पूछा जाता है question.
बहुत बहुत धन्यवाद। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा शेयर करें। धन्यवाद।